स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज क्लास बारह के भौतिक विज्ञान अभ्यास सात में आज हम लोग पढ़ेंगे प्रत्यावर्ती धारा से संबंधित कुछ परिभाषाएँ। मतलब प्रत्यावर्ती धारा से जो कुछ जो परिभाषाएँ कौन-कौन हैं, जैसे आवर्तकाल क्या है, आवृत्ति क्या है, औसत मान क्या है, प्रत्यावर्ती धारा का जो है औसत मान क्या होता है, प्रत्यावर्ती वोल्टेज का औसत मान क्या होता है, आज इस वीडियो में बताया जाएगा। और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो पिछले भाग में हम लोग पढ़े थे प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा। तो यदि आप उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहां से जा कर के उस भाग का वीडियो आप देख सकते हैं। तो आवर्तकाल क्या है, तो इसका उत्तर होगा बहुत ही आसान, इसका उत्तर है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, उत्तर आपको क्या होगा याद हो जाएगा। तो प्रत्यावर्ती धारा अपनी एक चक्र पूरा करने में जितना समय लगता है उस समय को ही क्या कहते हैं, आवर्तकाल कहते हैं। जैसे यहाँ पर जो कल बताया गया था कि प्रत्यावर्ती जो धारा होते हैं, तो प्रत्यावर्ती धारा का मान क्या होता है, समय के साथ जो है बदलता रहता है, और इसका दिशा ध्यान दीजिएगा, इसका दिशा भी क्या होता है, बदलता रहता है। तो यहाँ से मतलब एक चक्र पूरा करने में, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो है एक चक्र पूरा करने में जितना समय लगता है उस समय को ही क्या कहा जाता है, आवर्तकाल कहा जाता है। तो लिख लेंगे यहाँ पर परिभाषा, प्रत्यावर्ती, प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा अपनी, अपनी एक चक्र, एक चक्र, चक्र पूरा करने में, पूरा करने में, करने में लगा समय को, लगा समय को, समय को क्या कहते हैं, आवर्तकाल कहते हैं। लगा समय को आवर्तकाल, आवर्तकाल कहते हैं, कहते हैं। इसे टी से प्रदर्शित करते हैं, इसे टी से प्रदर्शित करते हैं, टी से प्रदर्शित करते हैं करते हैं। इसका मात्रक इसका मात्रक सेकंड होता है। इसका मात्रक क्या होता है? सेकंड होता है। तो समझ में आ गया होगा परिभाषा। प्रत्यावर्ती धारा अपनी एक चक्र जो है पूरा करने में लगा समय को क्या कहते हैं? आवर्तकाल कहते हैं। इसे टी से प्रदर्शित करते हैं और इसका मात्रक क्या होता है? तो सेकंड होता है। अब यहाँ से यहाँ तक जो है एक चक्र हुआ और एक चक्र में लगा समय को ही क्या कहते हैं? आवर्तकाल कहते हैं। तो आवर्तकाल जो है घरेलू जो परिपथ होता है उसमें जो है प्रत्यावर्ती धारा का जो आवर्तकाल कितना होता है तो एक बट्टा पचास जो है सेकंड होता है। तो यहाँ पर आप सभी विद्यार्थी से विशेष में नोट कर लीजिएगा, विशेष विशेष में इसको नोट कर लेंगे, क्योंकि ये ये जो छोटे छोटे क्वेश्चन जो होते हैं जो कंपटीशन में बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो यहाँ लिख लेंगे घरेलू घरेलू परिपथों में, घरेलू परिपथों में परिपथों में प्रत्यावर्ती धारा, घरेलू परिपथों में प्रत्यावर्ती धारा धारा का आवर्तकाल का आवर्तकाल कितना होता है? तो आवर्तकाल एक बटा, याद रखेंगे एक बटा जो है पचास सेकंड होता है। तो घरेलू परिपथों में जो है, घरेलू जो परिपथ होते हैं उसमें प्रत्यावर्ती धारा का जो है आवर्तकाल क्या होता है? एक बट्टा पचास सेकंड होता है। इसको आप सभी विद्यार्थी विशेष में याद रखे रहिएगा, क्योंकि ये छोटे-छोटे जो क्वेश्चन क्या हो जाते हैं कंपटीशन में बहुत ही आईएमपी हो जाते हैं। तो अब अगला हम लोग हेड, हेडिंग नोट करेंगे आवृत्ति। आवृत्ति क्या है? तो आवृत्ति जो है इसमें कंपनों की जो संख्या होगा, मतलब जो इसमें जो है कम चक्रों की संख्या, मतलब यहाँ से एक चक्कर, मतलब एक सेकंड में जो चक्रों की संख्या होता है उसी चक्रों की संख्या को क्या कहते हैं? आवृत्ति कहते हैं। तो यहाँ लिख लेंगे, इसकी परिभाषा लिख लेंगे, बहुत आसान परिभाषा है। प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा एक सेकंड में कितने, एक सेकंड में प्रत्यावर्ती धारा एक सेकंड में जितनी, एक सेकंड में जितनी, जितनी चक्कर जितनी क्या लिखेंगे, चक्कर जितनी चक्कर पूरा करती है, पूरा करती है, करती है, उन चक्रों की संख्या को, उन चक्रों की संख्या को, चक्रों की संख्या को क्या कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं, कहते हैं। इसे, इसे एफ से ध्यान देंगे, किससे, एफ से प्रदर्शित करते हैं। एफ से क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं, करते हैं। इसका मात्रक, इसका मात्रक हर्ट्स, इसका मात्रक क्या होता है, हर्ट्स। इसको कोष्टक में एच जेड लिख सकते हैं, होता है। तो आवृत्ति का मात्रक क्या होता है, हर्ट्स होता है। इसको एच जेड से प्रदर्शित किया जाता है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे आवृत्ति क्या है, तो प्रत्यावर्ती धारा एक सेकंड में जितनी चक्कर पूरा करती है उन चक्रों की संख्या को ही क्या कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं। इसे एफ से प्रदर्शित करते हैं और इसका जो मात्रक होता है वह क्या होता है, हर्ट्स होता है। और यहाँ विशेष में याद रखेंगे, विशेष में भी याद रखिएगा, विशेष, विशेष में याद रखेंगे कि आवृत्ति का जो, आवृत्ति का मात्रक जो है, आवृत्ति का मात्रक पहला क्या पढ़े हैं, हर्ट्स होता है। और आवृत्ति का जो, जो दूसरा मात्रक होता है, तो आवृत्ति का मात्रक होता है, बराबर कर लेंगे, पहला लिख लेंगे कंपन प्रति, कंपन प्रति क्या होता है, सेकंड होता है, कंपन प्रति सेकंड पहला मात्रक हो गया। दूसरा इसका मात्रक होता है साइकिल प्रति सेकंड, साइकिल प्रति सेकंड। तो इसका कितने मात्रक हो गया, इसका तीन मात्रक आप लोग याद रखे रहिएगा। पहला जो है हर्ट्स है, दूसरा कंपन प्रति सेकंड है और तीसरा जो है साइकिल प्रति जो है सेकंड है। तो यह दो परिभाषा आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आवर्तकाल मतलब समय होता है और आवृत्ति का मतलब कंपनों की संख्या या चक्रों की जो है संख्या होता है। तो यहाँ पर चक्रों की संख्या याद रखेंगे क्योंकि ये तरंग नहीं है, तरंग रहता है तो चक्रों की संख्या, कंपनों की संख्या होता है, लेकिन यहाँ पे जो है प्रत्यावर्ती धारा है तो उसमें जो है चक्रों की संख्या ही क्या कहलाएगी, उसकी आवृत्ति कहलाती है।
तो अब अगला हेडिंग है प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान। तो प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान क्या होता है, तो अब इसके बारे में भी समझ लेते हैं। तो प्रत्यावर्ती धारा आधी साइकिल, आधी साइकिल मतलब आधी चक्कर में एक दिशा में धनात्मक होता है। जो आधी चक्कर होगा, जैसे यहाँ पर या जो प्रत्यावर्ती धारा आधी चक्कर हो गया, यहाँ से लेकर के आधी, और यह हो गया पूरा चक्कर। तो यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, यहाँ पर लिखा गया है कि प्रत्यावर्ती धारा आधी साइकिल में एक दिशा में धनात्मक तथा शेष आधी साइकिल में विपरीत दिशा में ऋणात्मक बहती हैं। मतलब जो प्रत्यावर्ती जो धारा होता है वह आधी साइकिल में जो होता है एक दिशा में धनात्मक होता है और शेष जो आधी साइकिल होता है उसमें जो है विपरीत दिशा में जो है ऋणात्मक जो है धारा बहती है। इसलिए एक पूरी साइकिल के लिए, मतलब एक पूरा साइकिल के लिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक जो है पूरी साइकिल के लिए प्रत्यावर्ती धारा का मान क्या होता है, शून्य होता है। मतलब आधा धनात्मक है और आधा ऋणात्मक है। और जब एक पूरा चक्कर होता है तो उसमें औसत मान क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। तो यहाँ लिख लेंगे, पहले परिभाषा को अपने कॉपी में जरूर नोट कर लीजिए। पहले आधी चक्कर में, आधी चक्कर में, चक्कर के लिए, चक्कर के लिए, चक्कर के लिए धारा का औसत मान, धारा का क्या है, औसत मान, धारा का औसत मान। अब औसत मान क्या होगा, तो औसत मान किससे प्रदर्शित करते हैं, I am से। अब I am बराबर क्या होता है, तो पहले आधी चक्कर के लिए धारा का औसत मान क्या होता है, धनात्मक होता है। तो इसका मान होता है दो होता है, आई जीरो होता है, अधिकतम इसको धारा बोलते हैं, और यहाँ पे हो गया पाई। अब यहाँ पाई का मान तीन दशमलव एक चार होता है। अब यहाँ पर पाई का मान जब तीन दशमलव एक चार में जब दो में भाग करेंगे, भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, तो यहाँ एक लाइन और लिख सकते हैं, I am बराबर दो, यहाँ पे लिख लेंगे आई जीरो बटा जो हो जाएगा तीन दशमलव एक चार। ये किन का मान है, पाई का मान है। अब ये तीन दशमलव एक चार से जो है दो में भाग कर देंगे तो I am का मान कितना गया, तो I am का मान याद रखिएगा जीरो दशमलव छः तीन सात और क्या हो जाएगा यहाँ पर आई जीरो हो जाएगा। तो यह पहले आधी चक्कर के लिए जो है धारा का ये क्या है, औसत मान हो गया। अब अगला जो लिखेंगे दूसरी आधी, यहाँ लिखेंगे अब यहाँ पर दूसरी, दूसरी आधी चक्कर, दूसरी आधी चक्कर, दूसरी आधी चक्कर के लिए, चक्कर के लिए धारा का, धारा का औसत मान, धारा का औसत मान। तो दूसरी आधी साइकिल के लिए धारा का जो है औसत मान कितना हो जाएगा, तो यहाँ I am है तो यहाँ पर भी I am रहेगा, लेकिन दूसरी जो आधी चक्कर में यहाँ क्या बताया गया है, ऋणात्मक होता है। तो यहाँ I am जो यहाँ दो आई जीरो लिखे हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस दो आई जीरो बटा क्या हो जाएगा, पाई हो जाएगा। ये माइनस क्यों हो गया, क्योंकि आधी साइकिल धनात्मक होता है और आधी साइकिल मतलब जो है ऋणात्मक होता है। साइकिल का अर्थ मतलब चक्कर होता है। तो अब यहाँ पर माइनस हो गया। अब यहाँ पर पाई का मान इसमें भी रख लेंगे तो I am बराबर हो जाएगा माइनस दो आई जीरो हो जाएगा बटा बटा हो गया तीन दशमलव एक जो है चार, किसका मान है, यह पाई का मान है। अब तीन दशमलव एक चार से जो है दो में भाग कर देंगे तो I am बराबर क्या आ जाएगा, I am बराबर माइनस जीरो दशमलव छः तीन और क्या है जीरो दशमलव छः तीन सात और क्या बनेगा यहाँ पर आई जीरो हो जाएगा। तो ये किसका मान निकल गया, I am का मान निकल गया। तो यहाँ पर जो है पहले आधी साइकिल और दूसरी आधी साइकिल का मान निकल गया। अब लिखेंगे अतः, अब क्या लिखेंगे अतः, यहाँ लिख लेंगे अतः, अतः पूरी चक्कर, क्या लिखेंगे, पूरा जो चक्कर है मतलब एक चक्कर के लिए, तो लिखेंगे पूरी एक चक्कर, एक चक्कर, एक चक्कर के लिए, के लिए प्रत्यावर्ती धारा का मान, प्रत्यावर्ती धारा का मान, धारा का मान, प्रत्यावर्ती धारा का मान। तो यहाँ पर जो है एक पूरा चक्कर जब करेंगे तो आधा चक्कर में मान कितना आया है, तो यहाँ लिख लेंगे यहाँ पर आई बराबर हो जाएगा। अब यहाँ I am का मान जो पहला मान कितना आया था जीरो दशमलव छः तीन सात आई जीरो प्लस कर लेंगे और दूसरा क्या है माइनस जीरो दशमलव छः तीन सात आई जीरो हो जाएगा। मतलब पूरा चक्कर को क्या करेंगे, दोनों को आधा चक्कर और आधा चक्कर का जो मान था दोनों चक्कर वाला मान को क्या कर लेंगे, जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद से क्या आएगा, आई बराबर जीरो दशमलव छः तीन सात आई जीरो माइनस हो जाएगा जीरो दशमलव छः तीन सात आई जीरो हो जाएगा। अब इसमें से इसको घटा देंगे तो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो एक पूरे साइकिल के लिए प्रत्यावर्ती धारा का औसत मान क्या होता है, शून्य होता है। यहाँ पे सिद्ध करके दिखाया जा चुका। तो आप सभी विद्यार्थी अच्छे से समझ लिए होंगे कैसे इसको निगमन किया गया, कैसे इसका मान निकाला गया है। तो इसे अपने कॉपी में ज़रूर नोट कर लीजिए, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा।
तो अग्रगामी का मतलब अग्र मने आगे, गामी मने रास्ता, पथ उसको बोला जाता है। गामी मतलब क्या कहा जाएगा? पथ, पथ मतलब रास्ता। तो अग्रगामी क्या होता है? तो अग्रगामी का मतलब होता है कि कुछ परिपथ में वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले ही धारा का मान अधिकतम हो जाता है। तो क्या कहा जाता है कि धारा जो है वोल्टेज से क्या है? अधिकतम है। अग्रगामी मतलब क्या? आगे। तो यहाँ पर इसकी परिभाषा अगर लिखना चाहे तो इसकी परिभाषा को अपने कॉपी में आप सभी विद्यार्थी नोट करते चलिएगा कि कुछ परिपथ में, कुछ परिपथ में, कुछ परिपथ में, में वोल्टेज के, कुछ परिपथ में वोल्टेज के, वोल्टेज के, वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले, अधिकतम होने से पहले, अधिकतम होने से पहले, से पहले, अधिकतम होने से पहले धारा का मान क्या हो जाए? धारा का मान अधिकतम हो जाता है। धारा का मान अधिकतम हो जाता है, अधिकतम हो जाता है, अधिकतम हो जाता है, अधिकतम हो जाता है। तो तब कहा जाता है, तब कहा जाता है, कहा जाता है, कहा जाता है कि, कहा जाता है कि धारा वोल्टेज से क्या है? अग्रगामी है। धारा वोल्टेज से, वोल्टेज से क्या है? अग्रगामी है, अग्रगामी है। तो समझ में आ गया होगा कि कुछ परिपथ में जो है वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले ही किसका मान अधिकतम हो जाए, धारा का मान अधिकतम हो जाता है। तब कहा जाता है कि जो धारा है वो वोल्टेज से क्या है, अग्रगामी होता है। तो अब यहाँ ग्राफ से सीख लेंगे कि यहाँ पर अग्रगामी कैसे बनता है। तो यहाँ पर जो है ग्राफ कैसे बनाया जाएगा, तो यहाँ से जो इसका मूल बिंदु होता है, अगर मूल बिंदु से ऐसे आकर के धारा जो है pratyavarti Dhara जो है जा रहा है, और तो यहाँ पर जो है यह धारा हो गया, वोल्टेज हो जाएगा। यह जो ग्राफ खींचा गया क्या है, वोल्टेज है, और ये वोल्टेज से ऊपर जो देख रहे हैं यहाँ से जो है धारा का मान क्या हो गया, अधिकतम हो रहा है, मतलब यहाँ पर दो जो ग्राफ में जब खींचा जाएगा तो याद रखिए कि इसमें कितने खींचना है, इसमें दो खींचना रहता है। तो एक जो है आई है, यह वाला क्या है, आई है, और यह वाला क्या है, भी है। कैसे ये पता चला कि कौन आई है और कौन क्या है, भी है? तो यहाँ पर चित्र देखने से पता चल जा रहा है कि आई का मान क्या है, आगे है। किससे आगे है, भी से जो है आगे है। तो यहाँ पर क्या लिखा गया, अग्रगामी मतलब क्या है कि कुछ परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले ही धारा का मान क्या हो जाए, अधिकतम हो जाता है। तब क्या कहा जाता है कि जो है वोल्टेज जो है, जो धारा, ध्यान दीजिए, तो धारा जो है वोल्टेज से क्या है, अग्र है, माने अग्र माने क्या है, आगे है, मतलब ये ऊपर जो है तो आगे माना जाता है, ठीक ना। या अग्रगामी, ऊपर, ऊपर वाले को अग्रगामी और नीचे वालों को क्या कहते हैं, पक्षगामी कहा जाता है। तो अग्रगामी जो है समझ में आ गया होगा। तो आप सभी विद्यार्थी इस परिभाषा को और यह जो ग्राफ जो खींचा गया है इसे अपने कॉपी में जरूर क्या कीजिए, नोट कर लीजिए। अब हम लोग पढ़ेंगे पक्षगामी। अब यहाँ पक्षगामी क्या होता है, पक्षगामी का मतलब क्या होता है, पीछे, और अग्रगामी का मतलब क्या होता है, आगे। तो आगे का मतलब ये ऊपर चलना, और पक्षगामी मतलब क्या होता है, नीचे होना। तो अब यहाँ पे क्या लिखेंगे कि वोल्टेज से कुछ परिपथों में वोल्टेज के जो है अधिकतम होने से पहले के बाद धारा का मान क्या होता है, अधिकतम होता है। तो इसमें जो क्या था, धारा अधिकतम था, और इसमें क्या हो जाएगा, वोल्टेज अधिकतम रहेगा और धारा जो रहेगा वह क्या रहेगा, न्यूनतम रहेगा। तो अब इसका भी परिभाषा जो है आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट कर लीजिए कि कुछ परिपथों में, कुछ परिपथों में, परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले, वोल्टेज के अधिकतम होने से पहले, अधिकतम क्या कुछ परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने के बाद, होने के बाद धारा का मान होने के बाद कुछ समय बाद, कुछ समय बाद, कुछ समय बाद धारा का मान, धारा का मान मान अधिकतम होता है। धारा का मान क्या होता है, अधिकतम होता है।
धारा का मान अधिकतम होता है, तब कहा जाता है, तब कहा जाता है, कहा जाता है, कहा जाता है कि धारा वोल्टेज से पक्षगामी है। तब कहा जाता है कि धारा वोल्टेज से क्या है, पक्षगामी है। धारा वोल्टेज से क्या है, पक्षगामी है, पक्षगामी है। तो अब इसके बारे में भी हम लोग समझ लेंगे। कुछ परिपथों में वोल्टेज के अधिकतम होने के बाद, मतलब वोल्टेज पहले अधिक होगा तब उसके बाद जो है धारा का मान अधिकतम होता है, तब कहा जाता है जो धारा होता है वह वोल्टेज से क्या होता है, पक्षगामी होता है। अब यहाँ ग्राफ से सीख लेंगे। अब यहाँ ग्राफ जब खींचेंगे तो यहाँ जो ग्राफ यह खींचा जाएगा, अगर यहाँ से जा रहा है, यहाँ से ऐसे ऐसे बना रहे हैं, तो यह जो गया उसका नाम क्या रहेगा, इसका नाम जो रहेगा भी, क्या नाम रहेगा, भी रहेगा। अब यहाँ आई जो रहेगा, अब ये नीचे रहेगा, इसके जो नीचे से जाएगा, ध्यान दीजिएगा, नीचे से जब जाएगा तो नीचे जब जाएगा तो यहाँ से आ करके ऐसे ऐसे जो है नीचे से जा होकर के जाएगा, तो यहाँ नीचे से इस रेखा के जो है नीचे जब रहता है, नीचे से जाता है, तो इसको क्या मानते हैं, पक्षगामी मानते हैं। और ये ऊपर से जब जाता है तो उसको क्या कहते हैं, अग्रगामी कहते हैं। तो यहाँ जो धारा क्या है, नीचे है और वोल्टेज क्या है, ऊपर है। तो जब यहाँ वोल्टेज का मान जो है देखेंगे, वोल्टेज है यहाँ से मूल बिंदु से होकर के जा रहा है और यह जो है कहाँ से होकर जा रहा है, नीचे से होकर के जा रहा है। तो यहाँ पर क्या बोला जाएगा कि यहाँ धारा का, वोल्टेज का मान जो है धारा से क्या है, अधिक है, और धारा जो है वोल्टेज से क्या है, कम है। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे कि अग्रगामी और पक्षगामी में क्या अंतर है। बस चित्र में एक बार और समझिएगा, यहाँ आई ऊपर रहेगा और यहाँ आई क्या रहेगा, नीचे रहेगा। ध्यान देना है, यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ नहीं लिखेंगे, यहाँ नहीं, यहाँ से यहाँ पे लिखेंगे, काला वाला जो रेखा गया है उसको आई कहेंगे। आई नीचे रहेगा, भी ऊपर रहेगा, मतलब भी ऊपर से या ऊपर वाला भाग जो देख रहे हैं यहाँ से मूल बिंदु से जाएगा तो यह भी रहेगा, और ये जो काला वाला रेखा जा रहा है वो कौन सी है, आई होगा। तो यहाँ पर और यहाँ जो दोनों चित्र को ध्यान से देखेंगे तो क्या पता चला कि आई का मान यहाँ ऊपर है और यहाँ आई का मान क्या है, नीचे है। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे अग्रगामी और पक्षगामी। तो अब आगे हम लोग समझते हैं। तो अगला जो हम लोग हेडिंग रहेगा, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार। प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार कितने होते हैं, तो यहाँ हेडिंग को नोट कर लीजिए, प्रत्यावर्ती, प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ के प्रकार, परिपथ के प्रकार।
तो pratyavarti Dhara परिपथ के प्रकार कितने होते हैं? तो यहाँ लिख लेंगे pratyavarti Dhara परिपथ के प्रकार जो हैं निम्न होते हैं। क्रमशः एक दो आप लोग नोट करते चलिएगा। तो यहाँ पहला का नाम याद रखिएगा। पहला क्या नाम है? पहला पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, पांचवा और पांचवा के बाद से छठवां और छठवां के बाद से सातवां। तो पांचवा है जिसमें केवल ओमी परिपथ है। लिखेंगे जिसमें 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 केवल जिसमें केवल ओमी परिपथ है, जिसमें को, जिसमें केवल ओमीय परिपथ है, ओमी परिपथ है, ओमी परिपथ आर, ओमी परिपथ आर जुड़ा हो, जुड़ा हो। पहला का नाम क्या है? के, जिसमें केवल ओमी परिपथ आर जुड़ा हो। दूसरा का नाम है जिसमें केवल, जिसमें केवल, जिसमें केवल धारिता, धारिता सी जुड़ा हो। धारिता क्या है? सी जुड़ा हो। और तीसरे का नाम है जिसमें, जिसमें केवल, केवल प्रेरक तत्व, प्रेरक तत्व यल जुड़ा हो, यल जुड़ा हो, जुड़ा हो। अगला है जिसमें, जिसमें यल सी, जिसमें क्या है? यल, यल जो है आर जुड़ा हो, यल आर जुड़ा हो, जुड़ा हो। अगला है जिसमें, जिसमें सी आर जुड़ा हो, सी आर जुड़ा हो, जिसमें, जिसमें यल ए, जिसमें जो है यल सी जुड़ा हो, यल सी जुड़ा हो, जुड़ा हो। अगला जिसमें, जिसमें यल सी आर जुड़ा हो, जिसमें क्या है? यल सी आर जुड़ा हो। तो इतना परिपथ है।
तो इतना परिपथ के बारे में जो है जानकारी रखना है और इसमें से एक प्रश्न जो है हर साल के पेपर में आता है, जिसमें से एकदम आईएमपी है ईएलसीआर परिपथ। कौन सा परिपथ? ईएलसीआर परिपथ क्या होते हैं, उसमें प्रतिबाधा का सूत्र का निगमन कैसे किया जाएगा, तो एक एक का आपको सूत्र का निगमन करके बताया जाएगा और अच्छे से समझाया जाएगा। तो आज की पढ़ाई में अग्रगामी और क्या था, पछगामी है, और कल की वीडियो में जो है यह जो है सात प्रकार के बारे में अध्ययन करेंगे। तो कल का वीडियो आप सभी विद्यार्थी देखना मत भूलिएगा, क्योंकि कल का जो है प्रश्न जो रहेगा बहुत ही क्या है, महत्वपूर्ण है। तो कल वाला वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। तो आज का वीडियो इतना ही रहेगा, मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।